मनुष्य अपने जीवन में अनेक संस्कारों का संचय करता रहता है। भारतीय संस्कृति में संस्कारों का बहुत महत्व है। मनुष्य जब जन्म लेता है, तब उसे शूद्र की श्रेणी में रखा जाता है, लेकिन जैसे जैसे वह बढ़ता है, संस्कारों का ग्रहण करता जाता है। भारतीय संस्कृति में संस्कारों को समारोह पूर्वक देने की क्रिया की जाती है। आज हम यहाँ इन्हीं संस्कारों की जानकारी हासिल करेंगे। संस्कार शब्द का प्रयोग किसी वस्तु या व्यक्ति की शोभा बढ़ाने, उसे सुंदर और आकर्षक बनाने के लिए किया जाता है। संस्कृत भाषा में प्रयुक्त क्रिया धातु क्र के पूर्व सम उपसर्ग और बाद में आर कृदंत के संयोग से यह शब्द बनता है। शंकराचार्य जी के ब्रह्म सूत्र में उल्लेख है कि किसी वस्तु, पदार्थ या आकृति में गुण और सौंदर्य आरोपित करना तथा उसकी त्रुटियों, दोषों को हटाने का नाम संस्कार है। संस्कारो ही नाम संस्कारस्य गुणकानेन दोषापनयेन वा। अर्थात व्यक्ति या वस्तु के गुणोत्कर्ष की विधि ही संस्कार है। मिट्टी के घड़े, मूर्तियाँ बनाना और उनमें विभिन्न प्रकार के रंगों का उपयोग कर आकर्षक बनाना उसका संस्कार है। लकड़ी काट पीट कर, तराश तराश कर उससे खिलौने, फर्नीचर, किवाड़, पलंग आदि बनाना, फिर उसमें रंग रोगन करके सुंदर बनाना संस्कार है। कपड़ों को साफ़ सुथरा करना, फिर प्रेस करना उसका संस्कार है। हमारी जो पढ़ने, लिखने और बोलने की भाषा है, वह भी व्याकरणबद्ध और शुद्ध करके प्रयोग में लाई जाती है। व्याकरण के नियमों से संबद्ध कर उसका संस्कार किया जाता है। इसी तरह मनुष्य को भी सुंदर, आकर्षक, यशस्वी और योग्य बनाने के लिए भी संस्कार किया जाता है। अंगिरा स्मृति के अनुसार चित्रम कमादनेकः रंगैः उन्मील्यते शनैः, ब्रह्मण्यपि तद्वत् स्यात् संस्कारे विधि पूर्व म्योह। अर्थात जिस प्रकार से अनेक रंगों के प्रयोग से कोई चित्र बनाया जाता है, उसी प्रकार विविध संस्कारों से मनुष्य को संवारा, सुधारा और योग्य बनाया जाता है। भारतीय संस्कृति में संस्कारों का महत्वपूर्ण स्थान है। जन्म से लेकर मृत्यु पर्यंत मानव जीवन का गंभीर अध्ययन करने के बाद भारतीय मनीषियों ने जीवन को पूर्णता और यथार्थता प्रदान करने की दृष्टि से उसे परिष्कृत, परिमार्जित और अनुशासित बनाने का विधान किया है। शास्त्रों द्वारा अनुशंसित संस्कार ऐसे ही विधान हैं जिनका सृजन और निर्धारण अत्यंत वैज्ञानिक है, तर्कसंगत है और इसके अनुसरण से मानव शरीर, मन और आत्मा का सर्वांगीण विकास होता है। जन्म और मृत्यु सहित मानव जीवन के सोलह ऐसे पड़ाव हैं जहाँ पर कोई न कोई संस्कार नाम का उत्सव कार्यक्रम निर्धारित किया गया है। इन्हें हमारी संस्कृति के सोलह संस्कार की संज्ञा है।
जन्म के समय मनुष्य प्राकृत और अनपढ़ रहता है, परंतु इन संस्कारों से वह द्विजत्व को प्राप्त करता है, ऐसी मान्यता है। संस्कारात द्विज उच्यते। पूरा श्लोक कुछ इस प्रकार है, जायते जन्मनः शूद्रः संस्कारात द्विज उच्यते। जन्म के समय मनुष्य मात्र शूद्र अवस्था में रहता है। वह कहाँ पड़ा है, गंदगी में है कि अच्छी जगह पर है, मखमल में है कि टाट पर लेटा हुआ है, लेकिन जैसे जैसे वह बड़ा होता है वैसे वैसे उसको संस्कार प्रदान किए जाते हैं। संस्कार का अर्थ परिष्कार एवं परिवर्तन दोनों है। मानवीय प्रकृति व प्रवृत्ति में परिवर्तन ही संस्कार है। प्राचीन भारत के युग दृष्टा ऋषियों ने मनुष्य जीवन की अवधि को सौ वर्ष का मानकर उसे सोलह चरणों में विभक्त किया। प्रत्येक चरण जातक के शारीरिक और मानसिक मनोवृत्तियों में परिवर्तन के सूचक थे। उनकी सोच पूर्णतः वैज्ञानिक थी। मनुष्य जन्म से पूर्व और मृत्यु के पश्चात भी जीवन प्रक्रिया किस प्रकार गतिशील रहती है, इसे उन्होंने बड़ी सूक्ष्मता से देखा और गहन परीक्षण के बाद इस निष्कर्ष पर पहुँचे कि मनुष्य के संपूर्ण जीवन में सोलह ऐसे पड़ाव आते हैं जब उसके हार्मोन्स में बदलाव की प्रक्रिया परिलक्षित होती है। यहाँ तक कि मृत्यु को भी हमारे पूर्वजों ने जीवन की समाप्ति न मानकर परिवर्तन और परिष्कार ही माना है। उनकी धारणा थी कि हमारा अस्तित्व जन्म से पहले भी था और मृत्यु के बाद भी रहेगा, इसलिए मृत्यु मनुष्य जीवन का अंतिम चरण न होकर परिवर्तन की एक प्रक्रिया भर है। इन्हीं वैज्ञानिक परिकल्पनाओं को भारतीय मनीषियों ने धार्मिकता का आवरण प्रदान करते हुए सोलह संस्कारों का रूप दिया। यह सोलह संस्कार इस प्रकार हैं: गर्भाधान, पुंसवन, सीमंतोन्नयन, जातकर्म, नामकरण, निष्क्रमण, अन्नप्राशन, कर्णछेदन, चूड़ाकर्म, उपनयन, विद्यारंभ, प्रत्यावर्तन, विवाह, सर्व संस्कार, संन्यास और अंत्येष्टि संस्कार। अब पहला हम यहाँ संस्कार देखेंगे, गर्भाधान संस्कार। यह जन्म के पूर्व का संस्कार है। माता पिता दिव्य संकल्प और दिव्य शक्तियों का आह्वान कर शुभ नक्षत्र और शुभ वातावरण में संतानोत्पत्ति की पवित्र कामना से ओतप्रोत सौभाग्य के शुभारंभ में प्रवृत्त होते हैं। गुणी, तेजस्वी, सर्वशक्ति संपन्न संतान की अभिलाषा को वैदिक विधि विधानों एवं मंत्रों द्वारा सिद्ध मानकर वे इस कल्पना से अभिभूत होते हैं कि हमारे वंश पैदा हो, इसे ही गर्भाधान संस्कार नाम दिया गया है।
दूसरा संस्कार है पुंसवन संस्कार। सूत्रकारों के अनुसार गर्भाधान संस्कार के तीसरे माह यह संस्कार संपन्न किया जाता है। पुंसवन का शाब्दिक अर्थ होता है संतान प्राप्ति के लिए मंत्रोच्चारण करना। अन्य मान्यताओं के अनुसार संतानोत्पत्ति के समय यह संस्कार किया जाता है। वैदिक विधानों द्वारा जातक के भविष्य के लिए पुण्य संचय के संकल्प से यज्ञ आदि संपन्न कराए जाते हैं। देवताओं से प्रार्थना की जाती है कि यह संतति सौ बरस तक जिए। इसे पुंसवन संस्कार के नाम से जाना जाता है। तीसरा संस्कार है सीमंतोन्नयन संस्कार। इस संस्कार के विषय में सूत्रकारों, स्मृतिकारों और आचार्यों में मतभेद है। सीमंतोन्नयन की दो व्याख्याएँ प्रचलित हैं। पहली मान्यता के अनुसार गर्भवती स्त्री की भूत प्रेतादि से रक्षा करना ही सीमंतोन्नयन है। उसे हर तरह से प्रसन्न रखने के लिए सजाया संवारा जाता था। सूत्रकार गोमिल के अनुसार बच्चे की नार काटने और प्रथम स्तनपान के पश्चात यह संस्कार किया जाता था। कुल मिलाकर कहा जा सकता है कि जातक के निरोग, विवेकशील और सम्भ्रांत होने के निमित्त इस संस्कार का विशेष प्रावधान है। चौथा संस्कार है जात कर्म संस्कार। यह संस्कार जन्म के तत्काल बाद किया जाता है। इस अवसर पर पिता के द्वारा जन्म लेने वाले बच्चे को घी और शहद दिया जाता है। जात कर्म से आशय जन्म धारण करने वाली संतान को सांसारिक क्रियाकलापों का प्रतीकात्मक परिचय देना है। नवजात शिशु के प्रति प्रकारांतर से यह प्रार्थना है कि संसार में आने के बाद यह दीर्घजीवी और शतायु हो। सारी विघ्न बाधाएँ इससे दूर रहें और इसका संपूर्ण जीवन सुखद और आनंद में व्यतीत हो। पांचवा संस्कार नामकरण संस्कार है। सूत्रकारों ने नामकरण संस्कार से संबंधित कुछ विशेष नियमों का निर्धारण किया था। ग्रहों, नक्षत्रों की गतिशीलता के अनुसार जन्म के समय ही जातक के नाम राशि निश्चित कर दी जाती है। सामाजिक पहचान के लिए जन्म के दसवें या ग्यारहवें दिन यह संस्कार संपन्न होता है। नामकरण की प्राचीन पद्धति के अनुसार जातक का नाम किसी ऋषि, देवता या प्राकृतिक उपादानों से संबंधित होना चाहिए। याज्ञवल्क्य ऋषि के अनुसार जन्म के ग्यारहवें दिन यह संस्कार संपन्न होना चाहिए, लेकिन महर्षि मनु की मान्यता है कि दसवें दिन ही नामकरण संस्कार कर देना चाहिए। छठा संस्कार है निष्क्रमण संस्कार। गृह्य सूत्र के अनुसार नवजात बच्चे को सर्वप्रथम सूर्य दर्शन कराना चाहिए, परंतु गोमिल ने चंद्र दर्शन की बात कही है। इस संस्कार में पहली बार बच्चे को घर से बाहर निकाला जाता है। यह जन्म के चौथे सप्ताह में संपन्न होता है। निष्क्रमण संस्कार के अनेक विधि विधान हैं। इन विधानों का प्रतीकात्मक आशय यही है कि जन्म के लगभग एक माह के बाद बालक को घर से बाहर ले जाया जाता है।
सातवां संस्कार है अन्नप्राशन संस्कार। अन्नप्राशन संस्कार को देशज बोली में पसनी या चटावन कहते हैं। इस संस्कार के पीछे मान्यता यह है कि बालक नौ माह तक माँ के गर्भ में जल और वायु का सेवन कर पोषित हुआ। जन्म लेने के छठे माह उसे अन्न से संपर्क कराया जाता है। वायु, जल और अन्न ये जीवन के तीन आधार माने गए हैं। वैज्ञानिक कारणों से इस तथ्य पर विचार करने से ज्ञात होता है कि छठे माह में बालक के शरीर में हार्मोन्स बनने लगते हैं। उसके लिए उसे अन्न की आवश्यकता पड़ती है। बालक की सीमा और सामर्थ्य को ध्यान में रखते हुए छह सात महीने के पश्चात उसे हल्का अन्न देना प्रारंभ करना चाहिए। क्रमशः अन्न का द्रव अंश या पदार्थ ही दिया जाता है। जैसे जैसे उसकी वृद्धि होती है वैसे वैसे ठोस आहार की मात्रा सुनिश्चित समय में दी जाने लगती है। हमारे ऋषियों ने अन्न को भी ब्रह्म माना है, इसलिए अन्नप्राशन संस्कार भी वैदिक रीतियों और विधि विधानों से किया जाता है। आठवां संस्कार है चूड़ा कर्म या मुंडन संस्कार। जिस प्रकार खेत में फ़सल बोने के पूर्व उसको जोता जाता है, कंकड़ पत्थर, घास खरपतवार को निकालकर बीज डालने या रो, पौधा रोपने की प्रक्रिया होती है, उसी प्रकार मानव मस्तिष्क में नए उपयोगी विचार और संस्कार डालने के पहले उसे शुद्ध करने का प्रयास किया जाता है। इस प्रयास का आध्यात्मिक स्वरूप मुंडन संस्कार का अविच्छिन्न अंग शिखा स्थापन है। इसे ही चूड़ा कर्म भी कहते हैं। सर्वप्रथम जातक के सिर से बालों को साफ़ करते हुए यह भावना की जाती है कि इसके जन्म जन्मांतरों के कुसंस्कारों, कलमशों, बुराइयों का सफाया हो रहा है। आज से इसमें नई चेतना का विकास होगा और यह बालक दूरदर्शिता, आदर्शवादिता का जीवन जी सकेगा। मुंडन संस्कार बच्चे के जीवन को दिशा बतलाने वाला संस्कार है। स्कूली शिक्षा, यज्ञोपवीत, गुरु मंत्र दीक्षा के बहुत पहले ही उसे यह आभास मिल जाता है कि वह भारतीय संस्कृति के सच्चे सपूत के रूप में अपना जीवन निर्माण प्रारंभ करे, अपने को आदर्श भारतीय बनाकर विश्व समुदाय में श्रेष्ठ नागरिक सिद्ध हो। नवा संस्कार है कर्ण छेदन संस्कार। यह संस्कार जन्म से छठे सातवें महीने में संपन्न किया जाता है। आयुर्वेद विज्ञान के अनुसार कर्ण छेदन का एक विशिष्ट वैज्ञानिक कारण है। यह क्रिया करने से बच्चे के कान की मांसपेशियाँ सुगठित होने के साथ साथ कर्ण कुहरों का विकास होता है। धार्मिक मान्यताओं के अंतर्गत यह विचार किया जाता है कि बालक की श्रवण शक्ति क्रमशः वृद्धि को प्राप्त हो।
भारतीय संस्कृति में कर्ण छेदन, नासिका छेदन और भुजाओं पर गो चिन्ह का अंकन, गोदना सच्चा भारतीय होने की पहचान माना गया है। सात महीने के बाद बच्चे की मांसपेशियाँ बढ़ने व सुडोल होने लगती हैं। बाद में यह प्रक्रिया अनेक कठिनाइयों को जन्म दे सकती है। हमारे पूर्वजों ने यही सोचकर छठे या सातवें माह में ही कर्ण छेदन संस्कार का विधान किया हुआ है। अगला संस्कार हम यहाँ देखेंगे यज्ञोपवीत संस्कार। सोलह संस्कारों में यज्ञोपवीत को अत्यधिक महत्वपूर्ण संस्कार माना गया है। इसे उपनयन और व्रतबंध संस्कार भी कहते हैं। उपनयन अर्थात तीसरी आँख या ज्ञान चक्षु। ऐसा माना जाता है कि इस संस्कार के पश्चात बच्चे में ज्ञान की पात्रता स्वयमेव आ जाती है। व्रतबंध का भी यही तात्पर्य है। भारतीय चिंतन में ज्ञान को ही सबसे बड़ा व्रत माना गया है, क्योंकि संकल्प शक्ति का विकास ज्ञान के कारण ही होता है। शास्त्रों में ब्राह्मण, क्षत्रिय और वैश्य के लिए अलग अलग यज्ञोपवीत संस्कार के विधान हैं। ब्राह्मण का आठ वर्ष में, क्षत्रिय का ग्यारह वर्ष में और वैश्य का बारह वर्ष में यज्ञोपवीत संस्कार का उल्लेख किया गया है। प्रकारांतर से यह संस्कार जीवन को एक नई दिशा की तरफ़ ले जाता है। इस संस्कार के तुरंत बाद माता पिता और परिजन द्वारा यह भावना की जाती है कि आज से यह बालक विद्या अध्ययन वेदाध्ययन और शास्त्र ज्ञान पाने का अधिकारी हो गया है। प्राचीन काल में इस संस्कार के उपरांत बालक को गुरुकुल भेज दिया जाता था। उसके द्वारा ब्रह्मचर्य व्रत का पालन करते हुए ज्ञान के विभिन्न क्षेत्रों में पारंगत होने की कोशिश की जाती थी। ग्यारहवा संस्कार है विद्यारंभ संस्कार। सा विद्या या विमुक्तये। संसार में आने के बाद जीव बंधन युक्त हो जाता है। वह बंधन रहित या तो जन्म के पूर्व या मृत्यु के पश्चात होता है। उपनिषद कहते हैं कि जीवन में मुक्ति का एक ही अधिकार है और वह है विद्या। पूर्व के दस संस्कारों के माध्यम से जीव को प्रकारांतर से विद्या के लिए ही तैयार किया जाता है। जीवन का यह बहुत ही महत्वपूर्ण संस्कार है। यज्ञोपवीत के पश्चात बालक को विद्याध्ययन के लिए गुरुकुल में भेजने की परंपरा है। इस परंपरा का परिपालन वैदिक विधि विधानों द्वारा संपन्न कराया जाता है। वर्तमान समय में विद्याध्ययन के लिए बालक को स्कूल में भेजने की व्यवस्था की गई है। बच्चे के जन्म लेते ही उसके माता पिता उसकी पढ़ाई के लिए चिंतित हो जाते हैं। वे यह भूल जाते हैं कि उनके कर्तव्य की इतिश्री केवल बालक या बालिका को स्कूल भेज देने से ही नहीं हो जाती। प्राचीन भारतीय मनीषा ने इसे गंभीरता से लेते हुए विद्यारंभ संस्कार के रूप में ऐसी पीढ़ी तैयार करने की बात सोची थी, जो आत्मनिर्भर हो और जीवन के प्रत्येक क्षेत्र में संघर्ष करते हुए अपने अंतिम लक्ष्य तक पहुँचे।
बारहवां संस्कार है प्रत्यावर्तन संस्कार। प्रत्यावर्तन का अर्थ होता है विद्या अध्ययन समाप्त कर युवक का घर लौटना। यह संस्कार 25वां वर्ष पूर्ण होने पर किया जाता है। बालक जो युवावस्था की दहलीज पर पाँव रख चुका होता है, गुरुकुल में स्नान कराकर, अभिमंत्रित कर गुरु दक्षिणा प्राप्त कर उसे अपने घर को लौटने के लिए कहा जाता है। युवक अपने गुरु एवं मित्रों का अभिवादन कर सहर्ष माता पिता से मिलने घर लौटता है। यह पूरी प्रक्रिया वैदिक मंत्रों के साथ संपन्न की जाती है। घर लौटने के पश्चात बालक जो अब युवा हो चुका है, सर्वप्रथम माता पिता को प्रणाम करता है और माता पिता के द्वारा समृद्धवान होने का आशीर्वाद प्राप्त करता है। प्रत्यावर्तन का दूसरा प्रतीकात्मक अर्थ है ब्रह्मचर्य आश्रम से गृहस्थ आश्रम में प्रवेश करना। यहीं से उसके परिणय की पृष्ठभूमि तैयार होती है और शास्त्रों में जिसे सर्वोच्च आश्रम कहा गया है, उसके द्वार खुलने की प्रतीक्षा में वह अपने पूर्व के संयमित जीवन के सापेक्ष आचरण करता है। अगला संस्कार है विवाह संस्कार। विवाह को भारतीय संस्कृति में शीर्षस्थ मान्यता प्राप्त है। विवाह एक ऐसा सामाजिक गठबंधन है जिसके अभाव में मानव जीवन अपूर्ण और एकांगी कहलाता है। विवाह का तात्पर्य केवल नर नारी का परिणय सूत्र में बन जाना ही नहीं होता, बल्कि इसे आत्मनिरीक्षण और आत्म परीक्षण का सबसे बड़ा पुरुषार्थ माना गया है। माता पिता गुरु और शास्त्रों के निर्देशानुसार नर नारी के रक्त परीक्षण, नाड़ी परीक्षण, गुण गणों आदि के परीक्षण के उपरांत परिणय की तिथि निश्चित की जाती है। भारतीय हिंदू विवाह पद्धति को विश्व के अनेक विद्वानों ने वैज्ञानिक और तथ्यों पर आधारित माना है। परिवार व्यवस्था की दृष्टि से विवाह का विशेष महत्व है। व्यक्ति की निजी अवस्था और पारिवारिक सामाजिक व्यवस्था दोनों के हिसाब से विवाह संस्कार मानव जीवन का विशेष कृत्य है। यह आत्मीयता निर्वाह का सर्वोच्च संबंध है। दो पराये घरों में जन्मे नर नारी सघन अपनत्व का संबंध बनाते हैं। मित्र सहयोगी बनकर जीते हैं। एक दूसरे की कमियों को समझते, सहते, दूर करते हुए सहकार और सद्भाव का उच्च स्तरीय व्यवहार अपनाते हैं। आत्म विचार का यह क्रम पति पत्नी तक ही नहीं, बच्चों तक फैलते हुए उस सीमा तक पहुँचने लगता है जिसमें हम अपने को समाज का एक अभिन्न अंग मानकर स्वीकार करते हैं। चौदहवां संस्कार है वानप्रस्थ संस्कार, जिसे सर्व संस्कार के नाम से भी जाना जाता है। मनुष्य की आधी उम्र व्यतीत हो जाने पर अपने जैसा ही दूसरे के दुख सुख को अनुभव करने की क्षमता प्राकृतिक रूप से प्राप्त हो जाती है।
उसका पारिवारिक जीवन सामाजिक जीवन में तब्दील होते हुए आसपास के मानवीय और गैर मानवीय पर्यावरण के प्रति उत्कंठित और प्रेरित होने लगता है। फलस्वरूप वह अपनी सीमाओं का अतिक्रमण करते हुए लोक हित के धरातल पर प्रतिष्ठित होने का प्रयास करता है। यह प्रयास ही सर्व संस्कार या वानप्रस्थ कहलाता है। साधु और सेवानिवृत्त का अनुपालन करते हुए व्यक्ति को अनेक तरह के लौकिक अलौकिक अनुभव प्राप्त होते हैं, जिनके द्वारा मानवता की सेवा के प्रति संकल्पित होता है। प्राचीन वैदिक परंपरा में वानप्रस्थ संस्कार का बहुत महत्व था। वानप्रस्थी के जीवन यापन की पद्धतियाँ निश्चित थी और वह घर परिवार से पृथक एकांत वातावरण में आत्मचिंतन और परमार्थ विषयक विचारों में अपने को व्यस्त रखता था। पंद्रहवां आश्रम है संन्यास आश्रम या जिसे संन्यास संस्कार भी कहते हैं। जीवन के उत्तरार्ध में व्यक्ति की चेतना इस कटु सत्य का साक्षात्कार करती है कि उसने जो कुछ भी हासिल किया, उसमें उसका अपना कुछ भी नहीं था। वह महज एक संरक्षक था, एक न्यासी था। देने वाले के प्रति कृतज्ञ और अपने प्रति अनुदार। भौतिक जीवन के प्रति अनुदारता का चरम उत्कर्ष संन्यास धर्म में प्रतिबिंबित होता है। एक संन्यासी के लिए उसका शरीर भी उसके लिए किसी की धरोहर की तरह लगता है। उसका संपूर्ण चिंतन सिर्फ़ इसी खोज में लगा रहता है कि वास्तव में अपना क्या है। यहीं से आत्म जिज्ञासा और ब्रह्म जिज्ञासा प्रारंभ होती है। ऐसा कहा जाता है कि जब व्यक्ति में अथाथो ब्रह्म जिज्ञासा या ब्रह्म को जानने की इच्छा बलवती होती है तो वह घर छोड़कर वन की ओर प्रस्थान करता है और वहाँ जाकर के कठोर तपस्या के द्वारा अपने आप को पहचानने का प्रयास करता है। गृहस्थ आश्रम में रहते हुए, उसके पश्चात वानप्रस्थ आश्रम को अपनाते हुए और तत्पश्चात संन्यास आश्रम में पालन करते हुए वह इसी ब्रह्म की प्राप्ति के लिए प्रार्थना और प्रयास करता है, जिसे परम पुरुषार्थ के नाम से भी जाना जाता है। मृत्यु चूँकि सन्निकट होती है, इसलिए उसके रहस्य को जानने की उत्कंठा भी एक संन्यासी को अधिक होती है। मृत्यु के बाद का चिंतन ही संन्यास है। संन्यास का शब्दगत अर्थ होता है, सर्वता भावेन न्यास इति संन्यास। अर्थात संग्रह से विग्रह की स्थिति को प्राप्त करते हुए मृत्यु उपरांत अकेले की यात्रा कहाँ तक और क्यों के चिंतन के निष्कर्ष तक पहुँचने का प्रयास ही संन्यास कर्म है। संन्यास संस्कार होने के बाद साधक के शिखा सूत्र एक दंड में प्रतिबंधित कर दिए जाते हैं। सांकेतिक तौर पर जीवन के समग्र संस्कारों को दंडाभिमुख कर यह निर्द्वंद और अनासक्त भाव से कर्तापन की धारणा से मुक्त होता था।
और सोलहवां संस्कार है अंत्येष्टि या अंतिम संस्कार। भारतीय संस्कृति में गर्भाधान से प्रारंभ संस्कार का उपसंहार मृत्युपरांत दाह संस्कार में होता है। मृत्यु के पश्चात जीवात्मा की मुक्ति और वांछित लोक प्राप्ति हेतु तेरह दिन तक क्रियाकलापों का प्रावधान है। तेरहवीं पूर्ण होने पर यह मान लिया जाता है कि जीवात्मा पितर लोक में प्रविष्ट हो चुकी। इस संपूर्ण प्रक्रिया को अंत्येष्टि संस्कार के नाम से जाना जाता है। अंत्येष्टि का शाब्दिक अर्थ होता है शरीर का अंत अथवा शारीरिक आकांक्षाओं का अंत। भारतीय ऋषियों ने मृत्यु को जीवन का अंत न मानकर आत्मा का परिवर्तन माना है। गीता में कहा गया है, जिस प्रकार मनुष्य पुराने वस्त्रों को त्याग कर नए वस्त्र धारण करता है, उसी प्रकार आत्मा पुराने शरीर को छोड़कर नए शरीर को ग्रहण करती है। उपनिषदों में मृत्यु को आत्मा का परिवर्तन माना गया है। जन्म और मृत्यु ही अंतिम सत्य है, बाकी संसार को मिथ्या कहा गया है। मिथ्या यानी मिथ की परिकल्पना। संसार एक कल्पना है और कल्पना का अंत ही मृत्यु है। इस प्रकार अंत्येष्टि संस्कार भी परिष्कार का ही वाचक है। यहाँ हमने जो जानकारी हासिल की संस्कारों के बारे में, भारतीय संस्कृति में सोलह पड़ाव माने गए हैं। मनुष्य का जीवन 100 वर्ष का माना गया है। इन 100 वर्षों में मनुष्य किस प्रकार जीवन जिए जिससे कि जो एक प्रकार की ऊब पैदा हो जाती है वह भी दूर हो और मनुष्य का चित्त संस्कारित होता हुआ सर्वोत्कृष्ट पद को प्राप्त करे। तो गर्भाधान संस्कार से लगा करके अंतिम संस्कार तक की यह प्रक्रिया हमारे यहाँ के ऋषि मुनियों ने विकसित की और जिसे वैज्ञानिक आधार भी प्राप्त हुआ है। इन सभी संस्कारों का अपने अपने समय में काफ़ी महत्व है। विद्यारंभ संस्कार है, पुंसवन संस्कार है या अंतिम संस्कार है। हमारे यहाँ एक विशेष प्रकार की प्रक्रिया अपनाई गई। हम लोगों ने दफन को न अपना करके दहन क्रिया को अपनाया। मनुष्य की जो भौतिक उपलब्धियाँ हैं या भौतिक चीज़ें हैं शरीर के रूप में, वह भी नष्ट हो जाएँ और उसकी राख खेतों में बिखेर दी जाए, उसकी राख नदियों में बहा दी जाए, ऐसी उच्च परिकल्पना भारतीय संस्कृति में की गई है। मनुष्य जन्म के पहले भी था और मृत्यु के बाद भी रहने वाला है, ऐसी परिकल्पना भारतीय संस्कृति की दुनिया को अद्भुत then है। हम वास्तव में जीवन में और कुछ नहीं करते हैं, बल्कि समय समय पर संस्कारों का ही संचय करते रहते हैं। समय आने पर इन संस्कारों के बंधन से हम मुक्त होने का प्रयास करते हैं और जिसकी तैयारी संन्यास नाम के संस्कार में की जाती है। संन्यास संस्कार में हम अपना नाम तक अपना नहीं रखते, नाम बदल करके हम अपना जीवन जीते हैं। संन्यास आश्रम भी है, जिसमें कि व्यक्ति को अपनी पत्नी के साथ रहने की इजाज़त नहीं है। यदि पत्नी जीवित है तो दोनों को अलग अलग जीवन निर्वाह करना होगा। समाज में वह उसी प्रकार से रहेगा जैसे उसे कोई जानता ही न हो, क्योंकि उसकी अंतिम स्थिति सन्निकट है। वह शीघ्र ही मृत्यु को प्राप्त होने वाला है और मृत्यु को आने के पूर्व वह अपने आप को जान ले, समझ ले, इसी प्रक्रिया से होकर के वह उस दौर में गुजरता है। तो गर्भाधान संस्कार से लेकर के अंत्येष्टि संस्कार या सोलह संस्कारों की जानकारी हमने यहाँ हासिल की। वर्तमान समय में मनुष्य की आपाधापी युक्त जीवन पद्धति में इन संस्कारों का महत्व युवा पीढ़ी कुछ भूल सी गई है। उस युवा पीढ़ी को अपनी भारतीय संस्कृति से जोड़ने के लिए ही इन संस्कारों की जानकारी यहाँ पर दी गई है। इनको वैज्ञानिक धरातल पर यदि कसा जाएगा तो यह इनकी प्रासंगिकता आज भी उसी तरह निर्विवाद सिद्ध होगी जैसे कि प्राचीन काल में रहा करती थी।